हेलो दोस्तों आपका हमारे चैनल Zero to Infinity में स्वागत हैं दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आपको भी कैस्टल करश आप में प्रॉब्लम आ रही है इंटरनेट कनेक्टिविटी की कि जो इंटरनेट कनेक्शन है वो वीक बता रहा है इसका सोलुशन बताऊंगा आज की वीडियो में तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जुरूर कीज़ेगा हमारे चैनल Zero to Infinity को सब्सक्राइब करें तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो इस प्रॉब्लम को सॉल्फ करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें इपनी डिवाइस की सेटिंग है उसको उपन कर लेने तो डिवाइस की सेटिंग को उपन करने के बाद हमें यहां पर जाना है reset पर click करने के बाद हमें क्या करना है यहां पर एक और option होगा prepare network type का तो यहां पर आने के बाद आपको LTE यहां फिर 4G यहां से select करने के बाद हमें क्या करने है हमें mobile network पर जाने mobile network पर आने के बाद इसको automatic पर ही रहने दिजीगा इसको automatic पर रखने के बाद हमें क्या करने है यहां से back आजाने है और advanced setting वाले section पर आजाने है तो यहां पर advanced setting वाले section पर आने के बाद हमें सबसे पहले तो data roaming है उसको always पर click कर देना है इसको always enable ही रखिएगा इसको enable करने के बाद एक और option होगा mobile network diagnosis का तो यहां से आप अपने internet connection की speed है उसको check कर सकते हो उसके बाद क्या करना है उसके बाद connection and sharing में जाना है और एक बार यहां से अपनी setting को reset कर देजगा reset करने के बाद हम एक बार अपनी device को restart करना है और restart करने के बाद 5 मिनिट बाद एक बार try किजिएगा आपकी problem है वो solve जाएगी तो वीडियो पसंद है वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें